Hello my dear friends, welcome back to your channel Fruitful Life Of Abhiruchi. So friends, जैसे कि हम देख रहे हैं कि अब हमारा वेदर चेंज हो रहा है और वेदर चेंज के साथ साथ क्या होता है, मार्केट में सब्जियों का चेंज भी आ जाता है। समर्स में कुछ पर्टिकुलर सब्जियां ही हमें देखने के लिए मिलती है, लेकिन जब विंटर्स आते हैं ना तो हमें पूरा मार्केट ग्रीन ग्रीन वेजिटेबल से भरा हुआ मिलता है और साथ में कितने तरह के साग आ जाते हैं, चाहे आप पालक का देख लो, मेथी का देख लो, या फिर आप सरसों का साग देखो या बथुए का साग देखो, बहुत सारे साग सब्जियां बहुत कुछ मिलने लगता है। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों नहीं मैं कुछ ऐसी रेसिपीज़ आपसे शेयर करूं जो विंटर्स में ये जो सब्जियां आ रही हैं उसमें आपको बनाने में भी मज़ा आए और बच्चों को खाने में भी मज़ा आए। सो, आज मैं आपके साथ पांच तरह की पूड़ी कैसे बनती है अलग-अलग चीज़ों को यूज़ करके वो शेयर करने वाली हूँ और उनकी रेसिपीज़ मैं आपसे शेयर करूँगी। आप उन पूड़ी को घर में ट्राई करना, बच्चों के टिफ़िन में भी देना और घर में भी खाना, और खा के आपको कैसा लगा वो कमेंट सेक्शन पे बताना, ठीक है? तो चलते हैं और देखते हैं कि क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ होने वाले हैं हमारी पांच तरह की पूड़ियों में। जैसा कि फ्रेंड्स ये आप देख रहे हो, यहाँ पे पांच तरह की चीज़ें रखी हुई हैं। मैंने पहले भी आपसे कहा कि आज मैं आपको पांच तरह की पूड़ियाँ बनाना सिखाने वाली हूँ। पहली पूड़ी होगी हमारी पालक की पूड़ी, दूसरी पूड़ी होगी हमारी मेथी की पूड़ी, तीसरी पूड़ी होगी हमारी टमाटर की पूड़ी और चौथी पूड़ी होगी हमारी लहसुनी पूड़ी और पांचवी पूड़ी होगी हमारी Aachari Puri. तो ये हुई हमारी पांच तरह की पूड़ियाँ। अब ये हम देख लेते हैं कि इनमें किस किस में क्या क्या इंग्रेडिएंट डलने वाला है। तो फिर इसके लिए हमें चलना पड़ेगा कहाँ, किचन में। तो फ्रेंड्स ये सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ पालक की पूड़ी के इंग्रेडिएंट्स। इसमें आएगा पालक, हरी मिर्च, अदरक, हमारा सॉल्ट, अजवाइन एंड हींग। अभी इसमें मैं क्या करने वाली हूँ, पालक को एक ग्राइंडर में डालकर उसमें हरी मिर्च और अदरक के एक छोटे से टुकड़े को आ, साथ में ही ग्राइंड करने वाली हूँ। जब आप पालक को ग्राइंड करते हैं तो कोशिश कीजिए कि उसको बिना पानी के ग्राइंड कर लीजिए। अगर नहीं हो पाता है तो थोड़ा सा पानी ऐड कीजिएगा, अदरवाइज जब आप आटा गूंथोगे ना वो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा, क्योंकि आपके पालक भी पानी छोड़ता है और आप अगर ऊपर से पानी ऐड करोगे तो आटा गीला होने के चांसेस होते हैं। और इसमें आप सॉल्ट भी बहुत सोच समझ कर डालिएगा, क्योंकि पालक खुद बहुत नमकीन होता है, तो उसमें सॉल्ट अगर ज़्यादा पड़ जाएगा तो पूड़ियों में टेस्ट खराब हो जाएगा। तो फिर मैं इसकी तैयारी करके आपको दूसरी पूड़ी के इंग्रेडिएंट्स भी दिखाती हूँ।
तो फ्रेंड्स, अब हम आ गए हैं मेथी की पूड़ी की तरफ। तो मैंने ले लिया है मेथी, इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया। अब मैं इसको फाइनली चॉप कर लूँगी। मेथी को अच्छी तरह से चॉप कर लीजिएगा, अदरवाइज आपको बेलने में प्रॉब्लम आएगी। और जब आप इसको तोड़ते भी हैं तब भी जो मोटा थोड़ा डंठल होता है वो मत तोड़िएगा, जो सॉफ्ट सॉफ्ट होते हैं वो चल जाएगा, वो कट जाता है, लेकिन मोटा वाला फिर बेलने में बहुत प्रॉब्लम देता है। उसके बाद ये है ग्रीन चिली, इसको भी मैं फाइनली चॉप कर लूँगी। इसमें मैं ऐड करूँगी हींग, फॉर श्योर आपको पता है हींग तो डलेगा ही डलेगा, सॉल्ट। और अगर आपको टेस्ट के लिए इसमें डालना है तो आप बहुत बारीक कटे हुए प्याज भी डाल सकते हो, बट अगेन वही होता है कि पूड़ी बेलने में प्रॉब्लम होती है, तो मैं नहीं ऐड कर रही हूँ, लेकिन आप ऐड करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं, बहुत अच्छा स्वाद देता है। अब हम चलते हैं तीसरी पूड़ी की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये अब हम आ गए हैं टमाटर पूड़ी की तरफ। यहाँ पे अभी तो एक टमाटर रखा हुआ है, लेकिन मैं दो टमाटर लूंगी और इसको मैं ग्राइंड कर लूंगी अदरक के साथ। इस टमाटर को मैं अच्छे से पीस लूंगी अदरक के साथ। फिर इसमें ऐड करूंगी चिली फ्लेक्स, अजवाइन टेस्ट के लिए, सॉल्ट एंड हींग तो डलना ही है मेरे हर खाने में। तो ये है हमारे टमाटर के इंग्रेडिएंट्स। सो अब चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट पूड़ी की तरफ। अब ये हम आ गए हैं अपनी लहसुनी पूड़ी की तरफ। लहसुनी पूड़ी में मेन इंग्रेडिएंट हमारा होगा लहसुन। लहसुन को एक सर्टेन अमाउंट में लेकर और हमें क्रश कर लेना है, कूट लेना है। इसको पीसना नहीं, ग्राइंड नहीं करना, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, इसको क्रश कर लेना है। इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स तीखे के लिए। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तीखा तो अवॉइड भी कर सकते हैं। इसके बाद हींग और सॉल्ट तो रहेगा ही रहेगा, और इसके साथ अगर आप डालना चाहें तो आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। अगर आपको लहसुन के साथ अजवाइन का टेस्ट अच्छा लगता है तो आप अजवाइन भी ऐड कर सकते हैं, बट अजवाइन अवॉइड करेंगे तो सिर्फ लहसुन का फ्लेवर बहुत अमेजिंग आता है, बहुत यम आता है। तो पहले एक बार हम ये ट्राई कर लेते हैं, अजवाइन वाला बाद में ट्राई कर लेंगे। सो, हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पूड़ी के इंग्रेडिएंट्स की तरफ। सो friends, ये हमारी लास्ट पूड़ी का इंग्रेडिएंट मैं बता रही हूँ, जो है हमारी Aachari Puri. Aachari Puri में मैंने निकाल लिया है अपने आम के अचार का मसाला। आम का अचार मैंने इसलिए मेंशन किया कि जो आम के अचार की खटास होती है ना, उसका फ्लेवर बहुत अमेजिंग आता है, तो यूज़ कीजिएगा आम का अचार का मसाला। ये मैंने ले लिया इतना मसाला, लेकिन आटा गूंथने के टाइम पे आपको केयरफुल रहना पड़ेगा कि कितना मसाला आपको डालना है। और उसके साथ हींग और सॉल्ट डालना है। सॉल्ट लेकिन अंदाजे से थोड़ा सोच समझ कर डालिएगा, क्योंकि ऑलरेडी मसाले में भी सॉल्ट है। और अगर आपको तीखा कम लग रहा है अपने मसाले में तो आप चिली फ्लेक्स या लाल चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। अब ये आपके ऊपर है कि आप कितना तीखा खाना पसंद करते हैं। अब तो ये हो गए हमारे पांच पूड़ियों के इंग्रेडिएंट्स, और इनका जो मेन इंग्रेडिएंट है आटा, वो तो लेना ही लेना है। तो चलते हैं कि अब क्या करना है, आगे प्रोसेस देखते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम गूंथ लेते हैं पालक का आटा। ये जो मैंने आपसे कहा था, पालक, हरी मिर्च और अदरक को मिलाकर मैंने प्यूरी बना लिया है। अब हम सबसे पहले तैयार करेंगे पालक की पूड़ी का आटा। तो फ्रेंड्स, अब मैं गूंथने जा रही हूँ मेथी के पूड़ियों का आटा। अच्छा, एक चीज़ मैंने आपसे शेयर करना मैं भूल गई थी कि मेरी आदत है जीरा यूज़ करने की, तो इसीलिए मैंने पालक की पूड़ी में जीरे का पाउडर थोड़ा ऐड किया है। आप भी चाहें तो ऐड कर सकते हैं और चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। जैसे मेथी के आटे में भी मैं थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड करने वाली हूँ। सो अब डालते हैं इंग्रेडिएंट्स और गूंथ लेते हैं अपना आटा। तो फ्रेंड्स, ये जो है मैंने टमाटर को प्यूरी कर लिया है, इसमें मैंने अदरक साथ में ऐड कर दिया था। अब मैं क्विकली गूंथ लेती हूँ टमाटर की पूड़ी का आटा। तो फ्रेंड्स, अब मैंने ले लिया है लहसुन और अब मैं गूंथने वाली हूँ लहसुनी पूड़ी का आटा। सो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम तैयार कर लेंगे हमारा Aachari Puri का आटा। Aachari Puri के आटे के लिए जैसे मैंने इंग्रेडिएंट्स आपको पहले ही बताए थे, मैंने ये आम के अचार का मसाला ले लिया है। अब मैं इसको ऐड करूंगी। पहले मैं ऐड कर तो फ्रेंड्स, हमारे पांचों तरह के आटे लगकर तैयार हो गए हैं। ये रहा हमारा पालक का आटा। पालक का आटा आप देख रहे हो, प्यूरी था तो ग्रीन कलर में बन गया है। ये हमारा मेथी का आटा है, ऑफ वाइट और ग्रीन मिक्स कलर बन गया है। ये हमारा टमाटर का आटा था जो रेड कलर का हो गया है। ये हमारी लहसुनी पूड़ी का आटा जिसमें भी काफी सारे कलर मिक्स आ रहे हैं। और ये है हमारा Aachari Puri का आटा। तो चलते हैं फटाफट बेल लेते हैं और तल के टेस्ट करके देखते हैं कि कैसी बनी है हमारी पूड़ियाँ। तो चलते हैं बेलने। सो friends, ये हमारी पांचों तरह की पूड़ी बनके तैयार हो गई है। ये है हमारी पालक की पूड़ी। इसका कलर आप देख सकते हो, थोड़ा ग्रीन आया है। इसको आप बच्चों को टिफिन में दीजिए, आप पालक भी खा लेंगे और पूड़ी तो बच्चे शौक से खाते ही हैं। ये है हमारी मेथी की पूड़ी जिसमें आप देख रहे हो मिक्स कलर आया है, जैसे मैंने आटे में भी आपको दिखाया था। ये है हमारी Aachari Puri, क्यूट क्यूट सी छोटी छोटी फुली फुली। ये है हमारी लहसुनी पूड़ी। मैं बता नहीं सकती कि इस समय जो तले हुए लहसुन का जो उमा मेरे आ, मुझे आ रहा है ना, मेरे मुंह में लिटरली पानी आ रहा है फ्रेंड्स, पानी, बहुत मज़ा आ रहा है। और ये है हमारी टमाटर की पूड़ी। टमाटर की पूड़ी का भी कलर आप देख रहे हो कि रेड रेड है। सो friends, बेसिकली हमारे जो बच्चे हैं वो कुछ चीज़ों को बहुत शौक से नहीं खाते हैं, लेकिन इस तरह से हम थोड़ा इनोवेटिव आइडिया लगाकर अगर कुछ डिफरेंट बनाकर उनको टिफ़िन में देंगे तो वो अपना टिफ़िन पक्का ख़त्म करेंगे और बहुत खुशी-खुशी ख़त्म करेंगे।
तो आप भी अपने घर में ट्राई कीजिए, बनाकर खाइए और मुझे कमेंट पे बताइए कि कैसी लगी है मेरी पांच तरह की पूड़ियाँ। सो, आपका, आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक बटन को प्रेस करना ना भूलना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you for watching.